Hello students, welcome in your fine art class. I am Sakshi here, your fine art teacher. Today we will discuss about your new syllabus of fine arts. As you know, आपका थ्योरी थर्टी मार्क्स की होती है fine arts में एंड सेवेंटी मार्क्स का प्रैक्टिकल होता है। तो ट्वेल्थ में आपका थर्टी मार्क्स थ्री यूनिट्स में डिवाइड है बेटा। ओके, फर्स्ट यूनिट आपकी है, फर्स्ट यूनिट में फर्स्ट चैप्टर है आपका six limbs of Indian paintings and fundamentals of visual arts. ये आपका कॉमन टॉपिक है, आपका ये इलेवेंथ में भी है बच्चों, आप इसको इलेवेंथ में भी पढ़ा है इसमें एंड आपको ट्वेल्थ में भी ये पढ़ना है। इसमें से आपके फाइव मार्क्स के क्वेश्चन आंसर आएंगे। फर्स्ट यूनिट का सेकंड टॉपिक आपका है the Rajasthani school of miniature painting and third is the Pahari school of miniature paintings. Okay, first unit में टू चैप्टर्स हैं, six limbs of Indian paintings and second the Rajasthani and the Pahari school of miniature paintings. Unit second में भी आपका टू चैप्टर्स हैं, ये भी टू चैप्टर्स में डिवाइड है। द फर्स्ट है the Mughal school of miniature paintings and the Deccan school of miniature paintings. इसी तरीके से थर्ड यूनिट है, थर्ड यूनिट में भी आपके टू चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं, the Bengal school of painting first and second one is the modern trends in Indian arts. तो सारी ही यूनिट आपके टेन टेन मार्क्स में डिवाइड हैं और इस तरीके से आपका ये थर्टी मार्क्स की आपकी थ्योरी होती है, इसमें सेवेंटी मार्क्स का प्रैक्टिकल। आपका फर्स्ट यूनिट हम नेक्स्ट वीडियो में इसमें पढ़ेंगे, six limbs of Indian paintings हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। एंड आपका फर्स्ट यूनिट का सेकंड चैप्टर आपका राजस्थानी स्कूल। राजस्थानी स्कूल में आपको फर्स्ट पढ़ना है origin and development. Rajasthani paintings का ओरिजिन कहाँ पर हुआ, वो डेवलप कहाँ पर हुई, किस किस एरिया में राजस्थान की। Second topic is sub schools. Rajasthani Rajasthan states में जो डिस्ट्रिक्ट थे, किन किन डिस्ट्रिक्ट्स में पेंटिंग्स ज़्यादा पॉपुलर थी, ज़्यादा फेमस थी वहाँ पर, तो ये आपको सब स्कूल्स पढ़ने हैं। राजस्थानी स्कूल में सब स्कूल्स हैं Mewar, Bundi, Jodhpur, Bikaner, Kishangarh and Jaipur. Third topic है आपका main features of Rajasthani school. Main features मतलब कैरेक्टरिस्टिक्स आप बोल सकते हो, मेन फीचर्स बोल सकते हो, क्वालिटीज़ बोल सकते हो, स्पेशलिटीज़ बोल सकते हो इनको आप। तो राजस्थानी स्कूल की जो स्पेशलिटीज़ थी वो आपको इसमें पढ़नी है। फोर्थ टॉपिक आपकी आएंगी इसमें पेंटिंग्स। राजस्थानी स्कूल्स की कुछ पेंटिंग्स आपके सिलेबस में हैं, आपकी बुक में, ये सिक्स हैं, आपको ये सिक्स पेंटिंग्स पढ़नी है। फर्स्ट है आपकी Maru Ragini, second one is Raja Anirudh Singhara, third Chaugan players, fourth Krishna on swing, fifth Radha Bani Thani, six Bharat meet Ram at Chitrakoot. इस तरीके से आपकी आपको ये सिक्स पेंटिंग्स प्रिपेयर करनी है एग्जाम के लिए।
फिर आपका फर्स्ट यूनिट का थर्ड टॉपिक है पहाड़ी स्कूल ऑफ मिनिएचर पेंटिंग्स। पहाड़ी एरिया में पंजाब और जम्मू कश्मीर में जो पेंटिंग्स बनती थी बेटा, आपको वो पढ़ना है। इसमें भी आपको ओरिजिन डेवलपमेंट पढ़ना है। ओरिजिन डेवलपमेंट आपको हर चैप्टर का पढ़ना है। इसमें भी सब स्कूल्स हैं, वहाँ के जो डिस्ट्रिक्ट थे जैसे बसौली, गुलैर, कांगड़ा, चंबा, गढ़वाल, आपको ये पढ़ना है। थर्ड, इसमें भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, मेन फीचर्स हैं, मेन फीचर्स ऑफ पहाड़ी स्कूल। फोर्थ हैं, इसमें टू पेंटिंग्स हैं आपकी। आपके राजस्थानी में सिक्स पेंटिंग्स थी, बट इसमें आपकी टू पेंटिंग्स हैं। कृष्णा विद गोपीज़, इसके पेंटर हैं मनकू, एंड सेकंड है Nand Yashoda and Krishna with kinsman going to Vrindavan. जब नंद यशोदा जी और कृष्णा जी वृंदावन जा रहे थे तो ये तब का सीन है आपका। पहाड़ी स्कूल में आपको टू पेंटिंग्स पढ़नी है और राजस्थानी स्कूल में आपको सिक्स पेंटिंग्स पढ़नी है। ओके, क्लियर हुआ? तो ये यहाँ तक आपकी फर्स्ट यूनिट है। सेकेंड यूनिट आपका, सेकेंड यूनिट में भी टू चैप्टर्स हैं, the Mughal and the Deccan school of miniature paintings. इनका भी time period sixteen century AD to nineteen century था। आपका first chapter Mughal school of miniature paintings, इसमें भी आप ओरिजिन एंड डेवलपमेंट पढ़ेंगे, मेन फीचर्स आपको पढ़ने हैं और फिर पेंटिंग्स हैं आपकी। इसमें आपके सब स्कूल्स नहीं है बेटा। जो आपकी मुगल्स पेंटिंग है इसमें आपको सब स्कूल्स नहीं पढ़ने हैं, आपको ओरिजिन एंड डेवलपमेंट पढ़ना है, मेन फीचर्स पढ़ने हैं इसके और फिर पेंटिंग्स हैं। इसमें आपकी फाइव पेंटिंग्स हैं इस चैप्टर में। फर्स्ट है कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धन। कृष्ण जी ने जब गोवर्धन पर्वत को अपनी एक लिटिल फिंगर पर उठाया था, ये वो वाला सीन है। सेकंड है बर्थ ऑफ सलीम, जब सलीम का जन्म हुआ था, ये तब का सीन है जहांगीर का। ओके, सलीम अनारकली तो आपने सुना होगा ना, तो वो वाला सीन है जब उनका बर्थ हुआ था। थर्ड है आपका falcon on a bird rest, ये एक बर्ड पेंटिंग है, वर्ल्ड फेमस पेंटिंग है। फिफ्थ है आपका Kabir and Raidas, and six marriage procession of Dara Shikoh. Dara Shikoh की मैरिज का ये सीन है, उनकी बारात का। आपको इसमें फाइव पेंटिंग्स पढ़नी है मुगल स्कूल में। फिर आपका है सेकेंड यूनिट का second chapter the Deccan school of miniature paintings. इसमें भी ओरिजिन डेवलपमेंट पढ़ेंगे हम, मेन फीचर्स पढ़ेंगे इसके भी, क्वालिटीज़, एंड इसमें थ्री पेंटिंग्स हैं बेटा आपकी। राजस्थानी पटहंसिका फर्स्ट पेंटिंग, सेकंड है Hazrat Nizamuddin Auliya and Amir Khusro, third one is Chand Bibi playing polo. Okay, second unit में आपको फर्स्ट चैप्टर में फाइव पेंटिंग्स प्रिपेयर करनी है एंड सेकंड चैप्टर में आपको थ्री पेंटिंग्स प्रिपेयर करनी है। तो यहाँ हमारी सेकंड यूनिट एंड होती है। फिर उसके बाद स्टार्ट होता है थर्ड यूनिट।
थर्ड यूनिट है the Bengal school of painting and the modern trends in Indian art. Bengal school में पेंटिंग्स किस तरह की बनी थी और ये सारी चीज़ें आप थर्ड यूनिट में पढ़ेंगे। इसका फर्स्ट पार्ट है, आप इसमें पढ़ेंगे national flag of India. India का जो नेशनल फ्लैग है उसके बारे में है। अभी तक कितने नेशनल, कितने फ्लैग बने, कब कौन से सन में आपका कौन सा फ्लैग फाइनल हुआ, किस कौन कौन से कलर हैं, हर कलर का मीनिंग क्या है, ये सारी चीज़ें आप डिटेल में पढ़ेंगे इसमें आपका थर्ड यूनिट में। National flag of India and symbolic significance of its forms and the colours. इसका बी पार्ट है introduction to the Bengal school of painting. इसमें भी आप बंगाल स्कूल जो पेंटिंग्स थी उसका ओरिजिन डेवलपमेंट पढ़ेंगे। सेकंड आप main features of Bengal school पढ़ेंगे। मेन फीचर्स वही बेटा आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स, ओके, आपको ये पढ़ना है। और इसका थर्ड पार्ट है इसकी पेंटिंग्स। बंगाल स्कूल में किस तरह की पेंटिंग्स बनी थी, कौन-कौन सी पेंटिंग्स बनी थी, आपको वो पढ़ना है। इसमें आपकी फाइव पेंटिंग्स हैं। फर्स्ट है आपका जर्नीज एंड, सेकंड है Shiv and Sati, third Raslila, fourth Radhika, fifth Meghdoot. ठीक है, आपके बंगाल स्कूल में कितनी पेंटिंग्स हो गई, फाइव पेंटिंग्स। अब इसका डी पार्ट है, ये वाला जो यूनिट है बहुत ज़्यादा लेंथी है दोनों यूनिट से, और सबसे शॉर्ट है आपकी second unit, Mughal and Deccan school of miniature paintings. The modern trends in Indian art, अब इसका डी पार्ट है आपका। इस टाइम पर जो पेंटिंग्स चल रही हैं, स्कल्पचर्स हैं आपके, ग्राफिक प्रिंट हैं, तो आपको वो पढ़ना है। Modern twenty to twenty one century में जो पेंटिंग्स हैं, इसमें कौन-कौन सी फेमस पेंटिंग्स आपकी कुछ आपके सिलेबस में है, आप उन, आपको वो क्लियर करनी है। फर्स्ट है आपकी modern painting Rama vanishing the period of the ocean, ये राजा रवि वर्मा की है, मॉडर्न फेमस आर्टिस्ट हैं ये इंडिया के। Second is mother and child, third Haldi grinders, fourth Mother Teresa, fifth the vulture. ये आपकी पेंटिंग्स हैं बेटा। ग्राफिक प्रिंट आपके इसमें फोर फिफ्थ फाइव आपको ग्राफिक प्रिंट पढ़ने हैं। फर्स्ट है आपका war fool, second children, third Devi, fourth of wall, fifth man women and tree. ये ग्राफिक प्रिंट हैं, ये हम बाद में क्लियर करेंगे पेंटिंग्स कौन सी होती हैं, ग्राफिक प्रिंट्स क्या होते हैं और स्कल्पचर्स क्या होते हैं। ओके, जिसने इलेवेंथ में थोड़ा सा भी सीरियसली पढ़ा होगा उसको तो पता होगा, लेकिन जिसने नहीं पढ़ा वो हम बाद में डिस्कस करेंगे इसको। स्कल्पचर्स हैं आपके, मॉडर्न स्कल्पचर्स किस टाइप के बनते हैं, तो आपके इसमें फाइव हैं सिलेबस में sculpture. Triumph of labour, Santhal family, cries unheard, Ganesha and fifth is Chaturmukhi. Okay, तो आपको थर्ड यूनिट में ये सब पढ़ना है।
सारी यूनिट में टू टू चैप्टर्स हैं। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम आपका फ़र्स्ट चैप्टर क्लियर करेंगे, the six limbs of Indian paintings. आपको पेंटिंग्स बनाने के लिए किस किस कौन कौन से रूल्स होते हैं, क्या क्या आपको माइंडसेट करना पड़ता है जब आप एक परफेक्ट पेंटिंग्स बना सकते हैं, तो इस बारे में हम बात करेंगे आपके नेक्स्ट वीडियो में। ओके, सो आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day, stay home, stay safe.